भारत और इंग्लैंड के बीच LORDS TEST के पहले दिन का पूरा खेल बारिश की भेंट चढ़ गया। पहले दिन एक भी बॉल नहीं फेंकी जा सकी, यहां तक कि टॉस भी नहीं हो पाया। ऐसे में अगले 4 दिन टेस्ट मैच में बारिश कितना खलल डालेगी, क्या बारिश की वजह से मैच नहीं हो पाएगा, कैसा रहेगा लॉर्ड्स में अगले 4 दिन मौसम का मिजाज, वो हम आपको बताते हैं। लॉर्ड्स में सुबह 11 बजे टेस्ट मैच शुरू होता है, जो कि भारतीय समय के मुताबिक दोपहर 3:30 बजे है। टेस्ट मैच के दूसरे दिन यानी शुक्रवार 10 अगस्त के मौसम की बात करें तो सुबह में मौसम साफ रहेगा, लेकिन स्थानीय समय के मुताबिक दोपहर 12 बजे और शाम 3 बजे के बाद हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। वहीं शाम 6 बजे के बाद हल्की बारिश की संभावना है। इसके बाद मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान है, यानी दूसरे दिन कुछ देर के लिए खेल बारिश की वजह से रोका जा सकता है। टेस्ट मैच का तीसरा दिन शनिवार 11 अगस्त को होगा और इस दिन के मौसम की बात करें तो दिन में आसमान साफ रहने का पूर्वानुमान है, लेकिन स्थानीय समय के मुताबिक शाम 6 बजे के बाद आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। मतलब तीसरे दिन का पूरा खेल होगा, क्योंकि 6 बजे तक करीब करीब दिन का खेल खत्म हो जाता है। मतलब तीसरे दिन का पूरा खेल होगा और बारिश की संभावना नहीं है। टेस्ट मैच के चौथे दिन रविवार 12 अगस्त को आंशिक बादल छाए रहने का पूर्वानुमान है। हल्की बारिश भी हो सकती है, यानी कुछ देर खेल रुक सकता है, नहीं तो पूरे दिन का खेल होगा। टेस्ट मैच के पांचवें दिन सोमवार 13 अगस्त को आंशिक बादल छाए रहने का पूर्वानुमान है, यानी बादलों के बीच मैच होगा लेकिन बारिश नहीं होगी और पूरे दिन का खेल होगा। मौसम के पूर्वानुमान के मुताबिक अगले चारों दिन कुछ देर के लिए भले ही खेल बारिश की वजह से रोकना पड़े, लेकिन ज्यादा चांस इसी बात के हैं कि अगले चारों दिन पूरा खेल होगा और बहुत संभव है कि LORDS TEST का भी नतीजा निकल जाए। FLAME MEDIA report.